तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का हमारा सबक है इज़ाफ़ी मुताले में Khaka Nigari. जी हाँ, ये Khaka Nigari क्या है? तो खाका कहते हैं स्केच को, S K E T C H, sketch कि इसके लग़वी मानी होते हैं ढांचे के, यानी बनाने के। यानी खाके में किसी एक इंसान के नक्श व निगार को, उसके नक्श को बयान करना, खूबियों को ज़ाहिर करना, उसे खाका कहते हैं। मिंटू मेरा दोस्त मेरा दुश्मन, ये खाके को असमत चुग़ताई ने लिखा है मिंटू के बारे में कि अडल्फी चैम्बर की चौबीस सीढ़ियों पर चढ़ते हुए, चौबीस यानी कि चार सीढ़ियों पर चढ़ते हुए मुझे घबराहट सी हो रही थी। तो असमत चुग़ताई करे कि मुझे सीढ़ियों पर चढ़ते हुए घबराहट सी हो रही थी कि जैसे कभी इम्तिहान के हॉल में दाखिल होने से पहले हुआ करती थी। यानी कि अक्सर वो बेशतर कुछ तलबा, कुछ तलबा और तालिबात ऐसे होते हैं कि एग्ज़ाम शुरू होने के पहले घबराहट सी उनको शुरू हो जाती है, पसीना पसीना हो जाते हैं। तो वैसा ही असमत चुग़ताई को भी पसीना आ रहा था, घबराहट महसूस हो रही थी। तो मुझे वैसे ही नए आदमियों से मिलते घबराहट हुआ करती थी। यानी कि वो बयान कर रही है कि वैसे भी मैं कोई जब किसी से पहली बार मुलाकात के लिए अगर जा रही हूँ तो मुझे उनसे मिलते, उनसे मिलने पर जो है तो मुझे घबराहट सी हुआ करती थी। लेकिन यहाँ तो वो दुनिया आदमी, यानी तो यहाँ तो यहाँ तो वो नया आदमी मिंटू था, तो जिससे पहली बार मिलने मैं जा रही थी, तो मेरी घबराहट वहशत के हदों को छूने लगी, यानी कि घबराहट हद से ज़्यादा बढ़ने लगी। मैंने शाहिद से कहा, यानी कि उनके शोहर से कहा, चलो वापस चले, यानी कि हम मिंटू से मुलाकात नहीं करते, चलो वापस चलते हैं। ये इसलिए कहा कि असमत चुग़ताई को घबराहट हो रही थी, तो चलो चलते हैं घर पे वापस चले, शायद मिंटू घर पर ना हो। और उन्होंने कहा कि शायद हो सकता है कि मिंटू घर पर ना हो, ऐसा करते हम वापस चले जाते हैं। मगर शाहिद ने मेरी उम्मीदों पर पानी फेर दिया, यानी कि शाहिद ने मना कर दिया कि नहीं मिंटू घर पे होगा, अब यहाँ तक हम आ ही गए हैं, बस द-, दरवाज़े तक पहुँचना बाकी है और सीढ़ियों को भी पार करना शुरू है। तो शाहिद ने कहा कि नहीं, वो घर पे ही होगा। और ये कहा शाहिद ने कि वो शाम को घर पर ही रहता है, वो शाम के वक्त कहीं नहीं जाता, वो घर पे ही मौजूद रहता है। ये लीजिए मेरे मरे पर सौ दुर्रे, यानी कि दुर्रे कहते हैं कोड़े मारने को, चाबुक मारने को। तो मेरे पर सौ दुर्रे, यानी कि मैं जो है तो घबरा रही थी, परेशान हो रही थी और शाहिद ने जो है तो उनसे जाकर मिला दिया। मगर मैंने मगर मैंने जी कुड़ा कर लिया, यानी कि जी को छोटा कर लिया, यानी कि हिम्मत करके, और हिम्मत यानी कि जी कुड़ा करना यानी कि ना गवारा बात को भी कबूल कर लेना, तस्लीम कर लेना, उसे मान लेना, उसे कहते हैं जी कुड़ा कर लिया। यानी कि मैंने दिल ना चाहते हुए भी शाहिद की बातों को पर जो है तो उसको उसकी बातों को कबूल कर लिया और जानने के लिए तैयार हो गए। तो ऐसा भी सोचा कि मुझे खा तो नहीं जाएगा, अब कोई इंसान किसी इंसान को तो नहीं खाता, तो ये ऐसी उनको एक घबराहट सी महसूस हो रही थी, घबराहट हो रही थी, इसलिए उन्होंने कहा है कि कोई मुझे खा तो नहीं जाएगा। दो होने दो जो उसकी ज़ुबान की नोक पर डंक है, यानी कि उसकी ज़ुबान की नोक पर जो है तो डंक है। डंक से मुराद यानी कि जिस तरह से सांप डंक मारता है या मच्छर हमको डंक मारता है, काटता है, तो इसी तरह उसकी ज़ुबान भी नोकीली है। मैं बिल मैं बुलबुला तो नहीं, यानी कि मैं कोई एक पानी का बुलबुला तो नहीं हूँ जो फूंक मारी तो बैठ जाऊँगी, यानी कि पानी का बुलबुला जो पानी पर आता है या सरफ साबुन के पानी के वजह से जो है तो फेंस के वजह से पानी के बुलबुले होते हैं, जब उस पर फूंक मारते हैं तो वो फूट जाते हैं। तो मैं कोई बुलबुला नहीं हूँ जो फूट जाएंगी। तो चरचराती गिर्द आलूद सीढ़ियाँ तय करके हम मंजिल पर पहुँचे, यानी कि मिंटू के कमरे तक के पहुँचे। यानी कि चरचराती गिर्द आलूद सीढ़ियाँ, ये तो चरचराती पहले के दौर में जो है तो चढ़ने के लिए पायरियाँ जो होती थी तो वो लकड़ी लकड़ी की बनी होती थी, पटलियों की बनी होती थी, तो उस पर चढ़ते वक्त में आवाज़ किया करते थे हम। तो मंजिल पर पहुँचे। फ्लैट का दरवाज़ा नीम हुआ था, यानी कि दरवाज़ा आधा खुला हुआ था और आधा बंद था, यानी कि थोड़ा सा बेड़ा हुआ था। ड्राइंग रूम नुमा कमरे में एक कोने एक कोने में सोफ़ा सेट था, एक कोने में सोफ़ा सेट रखा, आधा दरवाज़ा खुला था, यानी कि कौन आ रहा कौन जा रहा उस पर नज़र रखी जा सकती थी, ऐसा होता है। तो दूसरी तरफ एक बड़ा सा सफ़ेद और साफ पलंग पड़ा था। एक तरफ ड्राइंग रूम नुमा कमरा था और उसमें एक कोने पे सोफ़ा सेट रखा हुआ था, तो दूसरी सिमत में जो है तो एक सफ़ेद और साफ पलंग रखा हुआ था। खिड़की से मिली हुई एक लदी फंदी बड़ी मेज़ के सामने एक बड़ी सी कुर्सी पर एक बारीक मकोड़े की शक्ल का इंसान उकड़ू बैठा हुआ था। तो वहाँ पर उन्होंने देखा कि एक लदी फंदी यानी कि बहुत भरी हुई और मेज़ सामने रखी हुई है, टेबल रखी हुई है और उसके सामने जो है तो एक बड़ी सी कुर्सी रखी हुई है मेज़ के सामने, और कुर्सी पर जो है तो एक बारीक मकोड़े की शक्ल का इंसान उकड़ू बैठा हुआ था। तो ये लफ्ज़ असमत चुग़ताई ने मिंटू के लिए कहा है, Sadat Hasan Mintu के बारे में कहा है कि क्योंकि Sadat Hasan Mantu जो है तो एक दुबले से इंसान थे, एक बहुत दुबले पतले इंसान गुज़रे हैं।
और उनकी हाइट ज़्यादा थी, लेकिन वो असल में दुबले थे, तो इस वजह से उनकी हाइट भी मालूम नहीं होती थी, इसलिए उन्होंने मकोड़े की शक्ल का इंसान कहा है। तो जैसे ही दरवाज़े के करीब ये दो शाहिद और असमत चुगताई पहुंची तो उन्होंने मिंटू ने अंदर से देखा तो आवाज़ लगाई कि आइए आइए। बड़ी खंदा पेशानी से मिंटू खड़ा हो गया। अब उसकी पेशानी भी जो है तो बड़ी खंदा पेशानी के खुश मिजाज हंसमुख पेशानी जो है तो उसके चेहरे से ज़ाहिर हो रहा था कि हंसमुख इंसान है। तो मिंटू उठकर खड़ा हो गया और कहने लगा कि आइए आइए। मिंटू हमेशा कुर्सी पर उकड़ू बैठा करता था और बहुत मुख्तसर नज़र आता था, यानी कि जब कोई इंसान बहुत ज़्यादा दुबला हो, हाइट भला ही ज़्यादा हो लेकिन दुबला हो, तो सिमट कर बैठ जाता है, सिमट कर बैठने जैसा लगता है कि छोटा सा इंसान। तो मिंटू भी वैसे ही कुर्सी पर एकदम उकड़ू सिमट कर बैठ जाते थे और मुख्तसर नज़र आते थे। लेकिन जब खड़ा होता तो खींच कर उसका कद खासा लंबा निकल आता था, लेकिन जब बैठने पर तो ऐसा मालूम पड़ता था कि इनकी हाइट कम है, लेकिन जब खड़ा होता था तो ऐसा लगता था कि एक बहुत बड़ा जो है तो हमारे सामने खंबा आकर खड़ा हो गया। और बाज़ वक्त जब मिंटू जब मिंटू यूँ रेंग कर खड़ा होता था, यानी कि धीरे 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 ऐसा आहिस्ता आहिस्ता खड़ा होता था, तो बड़ा जहरीला मालूम होता था। ऐसा लगता था जैसे कोई सांप जो है तो ज़मीन पर से खड़ा हो रहा है और जहरीला मालूम पड़ता था। तो इस तो उसके जिस्म पर खद्दर का कुर्ता, पाजामा और जौहरी कोट सदरी थी, यानी कि वो जो कपड़ा जो शर्ट वगैरह जो पहनता था तो वो खद्दर का, यानी कि कॉटन की एक जो किस कपड़े की जो एक किस्म आती है कॉटन, और कॉटन से एक खादी आता है तो खादी को खद्दर का कुर्ता कहा जाता है, और उसका पाजामा पहना करता था। उसके ऊपर से जौहरी कट सदरी, जौहर जवाहर कट बोले तो जवाहर के मायने होते हैं मोती के, तो मोतियों से भरा हुआ एक सदरी, यानी कि जो हम आधे आस्तीन का या बग़ैर आस्तीन का जो ऊपर से कमरी पहनते हैं तो उसे सदरी कहा जाता है। यानी कि आम तौर पर अगर उसको देखा जाए तो आज के दौर में हम हाफ जैकेट कहते हैं, जैकेट जो ऊपर से पहना जाता है तो उसे सदरी कहा जाता है। तो हाफ आस्तीन के ऊपर से उसने सदरी पहनी हुई थी। तो फिर उसने बोलना शुरू किया, अरे मैं समझा था कि आप निहायत ही काली दुबली सूखी मरियल सी होंगी। अब मिंटू जो है तो मज़ाहिया अंदाज में असमत चुगताई को कह रहा है कि अरे मैं समझा था कि आप निहायत ही काली होंगी, दुबली होंगी, सूखी होंगी और बिल्कुल मरियल सी होंगी। उसने दांत निकाल कर हंसते हुए कहा, मिंटू ने हंसते हुए कहा कि मैं तो समझा था कि आप बहुत ही निहायत ही काली होंगी, दुबली होंगी, सूखी होंगी और बिल्कुल मरियल सी होंगी, मरने के करीब होंगी, और मैं समझती थी। अब फिर उसका जवाब भी जो है तो असमत चुगताई दे रहे हैं कि और मैं समझती थी आप न्यायत ही दबंग किस्म के जंघाड़ते हुए पंजाबी होंगे। जंघाड़ते हुए यानी कि हाथी के जैसे गरजते हुए इंसान होंगे। आपकी हाइट, आपकी हालत अच्छी होंगी, आपकी आवाज़ अच्छी होंगी, हाथी के जैसा आपका बोलचाल होंगे, हाथी जिस तरह से गरजता है, बोलता, आवाज़ लगाता है, तो वैसी आपकी आवाज़ होंगी। तो उन्होंने एक दूसरे को मज़ाहिया अंदाज में कहना शुरू किया। अब उसके बाद देखिए, और दूसरे लम्हे हम दोनों पूरी तुंदी से यानी कि जल्दी से जुट कर यानी कि मिलकर बहस करने लगे, यानी कि आमने सामने बैठ गए, कुर्सियों पर सोफ़ा रखा हुआ था और मेज़ एक सामने रखी थी, उसके सामने कुर्सी थी, वो जल्दी से बैठ गए और दोनों भी जो है तो बहस करने लगे कि दो तीन बार बात उलझ गई, यानी बाता बाता में जो है तो बात दोनों की उलझ गई, यानी कि लड़ाई झगड़े पर आ गई। लेकिन ज़रा सा तकल्लुफ़ बाकी था, ज़रा सी नुमाइश, ज़रा सी नज़ाकत जो है तो बाकी थी, लिहाजा दूसरी मुलाकात के लिए उठा रखी, यानी कि थोड़ी सी नुमाइश, थोड़ी सी नज़ाकत, यानी कि अदब कायदा जो थोड़ा सा बाकी था तो उन्होंने दूसरी मुलाकात के लिए उठा के रख दिया कि जब दूसरी मुलाकात होंगी तो उसमें हम थोड़ा एहतियात से बात करेंगे। कई घंटे हमारे जबड़े मशीनों की तरह मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर जुमले कतरते रहे, यानी कि उनके दांत, जबड़े कहा है मुंह के दो जो हिस्से होते हैं तो उनके उस दोनों हिस्सों के बीच में दांत होते हैं, उसे जबड़े कहा जाता है। तो दोनों जो जबड़े जो है तो एक मशीनों की तरह जो है तो चलते रहे, यानी कि मशीनों की तरह जबड़ों का चलना, मशीनों की तरह उसकी मिसाल देना, यानी कि इससे ये मुराद है कि वो आपस में गुफ्तगू स्पीड से करते रहे, जिस तरह से मशीन हरकत करके जो है तो अपना काम करती है। तो मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर यानी कि अलग अलग टॉपिक पर जो है तो वो बातें करते रहे। और मैंने जल्द ही मालूम किया कि, और फिर असमत चुगताई ने बातों बातों में ये जल्दी मालूम कर लिया कि मेरी तरह भी मिंटू बात काटने का आदी है, यानी कि आदत वाला है कि मिंटू असमत चुगताई को भी बातों बातों में बात काटने की आदत थी कि ये बात चल रही है जैसे खिलाड़ियों की तो उन्होंने फ़ौरन बात लेके आ गए अदीबों की, या शायरों की बात चल रही है तो शायरों की बात सुनते सुनते फिर उन्होंने किसी अदीब की बात लेके आ गई। तो इस तरह बीच बीच में जो है तो बात काटने के आदी दोनों भी थे, असमत चुगताई भी और मिंटू भी। पूरी बात सुनने से पहले ही बोल उठता था, यानी कि बात मेरी पूरी नहीं सुनता था और सुनने से पहले ही जो है तो बोल उठता था। और जो रहा सहा तकल्लुफ़ था वो भी गायब हो गया, यानी कि जो तकल्लुफ़ ज़रा सी नुमाइश नज़ाकत जो बाकी थी तो वो भी ख़त्म हो गया। बातों ने बहस और बहस ने बाकायदा नोक झोंक की सूरत इख्तियार कर ली। बातों बातों जो है तो वो बहस होने लगी और बहस ने जो है तो नोक झोंक एक दूसरे को बुरा भला बोलना शुरू हो गया। और फिर उसके बाद सिर्फ चंद घंटों की जान पहचान के बलबूते पर, यानी उसके उसके पूरे दारो मदार पर हमने एक दूसरे को निहायत अदबी किस्म के लफ्ज़ों में, यानी कि अदब से ताल्लुक़ रखते हुए अच्छे लफ्ज़ों में कहा, अहमक कहा, झुक्की कहा, झुक्की यानी कि ज़्यादा बोलने वाला, और कुछ बहस कह डाला, और कुछ बहस ही कह डाला। अहमक कहते हैं ना समझ को, और झुक्की कहते हैं ज़्यादा बोलने वाले इंसान को, ज़िद्दी इंसान को, बकवास करने वाले को। तो इसी घमासान के बीच मैंने, घमासान यानी कि लड़ाई या जंग, ऐसे उनकी बातें हो रही थी, ऐसा लग रहा था कि दोनों के आपस में लड़ाई हो रही है, जंग हो रही है, तो उसे कहते हैं घमासान। तो ये घमासान के बीच मैंने, अस्मत चुगताई कह रहे कि मैंने एक बार किनारे होकर गौर से देखा, यानी कि एक साइड हट गए सोफे पर और मिंटू को गौर से देखा। मोटे मोटे शीशों के पीछे, यानी कि जो उन्होंने ऐनक लगाई हुई थी, जो चश्मा लगाया हुआ था, तो उसके कांच भी बिल्कुल मोटे मोटे थे और मोटे मोटे होने के बाद में उसके कांच के पीछे लपकती हुई बड़ी बड़ी सियाह पुतलियों में, यानी कि हमारे आँखों के अंदर काली पुतली होती है जिसे सियाह पुतली कहा जाता है, तो जो एक काला रौन होता है मुख्तसर सा मोती के मानिंद, तो वो काली पुतली होती है। तो आँखें जिन्हें देखकर मुझे बेसाख्ता, यानी कि बेसाख्ता मोर के पर याद आ गए, यानी कि बग़ैर रुकावट के मुझे मोर के पर याद आ गए कि मोर के पर भी कुछ जो है तो गोल गोल उसमें डिज़ाइन बनी होती है और वो सियाह होते हैं। तो मोर के पर और आँखों का क्या जोड़, यानी कि जैसे ही उन्होंने मिंटू पर एक नज़र दौड़ाई एक तरफ होकर किनारे से हटकर और मिंटू को गौर से देखा, तो उनकी अस्मत चुगताई की नज़रें जो है तो मिंटू के चश्मे पर पहुंची और चश्मे के जो कांच थे तो वो बिल्कुल मोटे मोटे थे, तो उसके पीछे उन्होंने उनकी आँखों को देखा और आँखों में जो है तो पुतली को देखा। तो पुतली देखने से डायरेक्ट मुसन्निफ़ का जहन यानी कि अस्मत चुगताई का जहन जो है तो मोर के पर की तरफ चला गया। तो फिर वो कहने लगी कि मोर के पर और आँखों का क्या जोड़ है, कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये मुझे कभी ना मालूम हो सका, मगर जब भी मैंने आँखों को देखा मुझे मोर के पर याद आ गए। तो मोर के परों की तरह जो है तो मिंटू की आंखें मुसन्निफ़ा को, अस्मत चुगताई को नज़र आती थी। शायद रौनत और गुस्ताखी के साथ साथ, रौनत कहते हैं गुरूर घमंड को, और गुस्ताखी यानी कि बेअदबी, बेशरारती को कहते हैं, बेअदबी करना है ना, और बेशर्मी वाला इंसान जो है तो उसको कहा जाता है। तो बेअदबी और घमंड और बेअदबी के साथ, बेशर्मी के साथ साथ मैं साथ साथ उनमें बेसाख्ता शगुफ्तगी भी मोर के परों की तरह याद दिलाती थी। शगुफ्तगी यानी कि जिस तरह से फूल खिलते हैं तो ऐसा लगता था जैसे कि जैसे मोर भी जो है तो अपने दोनों परों को जो है तो खोलता है, है ना, और फिर नाचना शुरू कर देता है। और वैसा ही शगुफ्तगी कहते हैं जैसे ही चमन में जो तो फूल खिलते हैं, फूलों के खिलने को, सरसब्ज़ शादाबी को जो है तो शगुफ्तगी कहा जाता है। तो उसकी आंखें भी मुसन्निफ़ा को शगुफ्तगी यानी कि फूलों के खिलने, सरसब्ज़ और शादाबी की तरह याद आने लगी थी।
उन आँखों को देखकर मेरा दिल धक से रह गया, यानी कि आँखों को देख से जो है तो एकदम घबराहट से जो है तो धक्का चौकन्ना हो गए। और उन्हें तो मैंने कहीं देखा है, यानी कि ऐसी आँखों को तो मैंने कहीं देखा है, बहुत करीब से देखा है। कहका लगाते हुए, और फिर अस्मत चुगताई को जो है तो एक हंसी आ गई, संजीदगी से मुस्कुराते हुए, और फिर आहिस्ता से अपने आप को समेट लिया और मुस्कुराते हुए। तंज़ के नश्तर, तंज़ कहते हैं ताना देने को, तो तंज़ के नश्तर यानी कि ज़ख्म, चेहरे का वार जो है तो वार जो है तो फिर चले। तो और फिर निज़ा के आलम में पथराई पथराते हुए, पथराती वही नाजुक नाजुक हाथ पैर पर जो है तो टोकरा भर के बाल चिपके हुए थे, यानी कि वही आंखों के ऊपर सर था और वही नाजुक नाजुक हाथ पैर नज़र आए मिंटू के, और उसके ऊपर सर के ऊपर जो है तो सर पर एक टोकरा भर के बाल मालूम होते थे, यानी कि सर पर उनके बहुत ज़्यादा बाल थे, बड़े बड़े बाल और एकदम ज़्यादा वाले बाल, ज़्यादा तादाद में। पिचके जर्द जर्द गाल, और गाल भी कैसे थे, एकदम बिल्कुल पिचके पिचके मालूम होते थे। कुछ बेतुके से दांत ना ना जाने किस बात पर मैंने कहा, और दांत भी कैसे उनके बेतुके यानी कि तरतीब से अंदर जमे हुए नहीं थे, बल्कि कोई टेढ़ा कोई तिरछा, ऐसा अस्मत चुगताई को मिंटू के दांत नज़र आए, वो भी बेतरतीब नज़र आए। दांत ना जाने किस बात पर मैंने कहा, और दांतों को देखकर फिर उसने कहा। तो यहाँ पर दो मायने आए हुए हैं, निज़ा और पथराते। निज़ा कहते हैं झगड़े फसाद को, तकरार करने को, और पथराते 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 के मायने होते हैं पत्थर हो जाना, सख्त हो जाना। तो यहाँ पर ये दो मायने आए हुए हैं। वही नाजुक नाजुक हाथ पैर, सर पर टोकरा भर बाल, पिचके जर्द जर्द गाल और कुछ बेतुके से दांत, ना जाने किस बात पर मैंने कहा ये बिल्कुल गलत, और हम बाकायदा लड़ पड़े। मुसन्निफ़ा ने कहा कि ये बात बिल्कुल गलत है, और दोनों फिर आपस में लड़ पड़े बाकायदा, यानी कायदे के साथ। जिस तरह से जब से अंदर कमरे में आए हुए थे मिंटू के, जब से लेकर अभी तक जो है तो उनका लड़ना शुरू था। आप कुछ बहसी कर रही है, मिंटू ने कहा कि आप कुछ बहसी यानी कि बहस करने वाले, बहसी कहते हैं बहस करने वाले, यानी कि आप हद से ज़्यादा बहस करने बहस कर रही है। हिमाकत है ये, यानी कि ये बेवकूफ़ी है, बेअक्ली है। ये किसने कहा? हिमाकत है ये, ये कहा है अस्मत चुगताई ने कहा कि हिमाकत है। जैसे मिंटू ने कहा कि आप कुछ ज़्यादा बहसी कर रही है, आप जो तो बहुत बहस कर रही है, तो फिर अस्मत चुगताई ने कहा कि ये हिमाकत है, यानी कि ये बेवकूफ़ी है, मैं बहस नहीं कर रही, अकेली नहीं कर रही। तो फिर अस्म तो फिर मिंटू ने कहा कि धांधली है अस्मत बहन, कि आप मेरे साथ में धांधली कर रही है, धोखा कर रही है, क्योंकि आप जो है तो मुझसे बहस कर रही है। तो फिर अस्मत चुगताई कहते हैं कि आप मुझे बहन क्यों कह रहे हैं? मैंने चिढ़कर कहा, अस्मत चुगताई ने कहा कि आप मुझे बहन क्यों कह रहे हैं, कि मैं आपकी बहन थोड़ी हूँ। तो फिर मिंटू ने कहा कि नहीं कहता।
मिंटू ने कहा नहीं कहता। फिर उसके बाद में जो है तो मेरे बारे में मेरे भाइयों के ख़यालात भी कुछ खुश गवारा नहीं हैं। असमत चुगताई ने कहा कि असल में मेरे भाइयों के जितने भी भाई हैं तो मेरे बारे में उनके कुछ ख़यालात खुशनुमा नहीं है, खुशगवार नहीं है, अच्छे नहीं हैं। ये आपको खांसी है। और ये कहने लगे इसका इलाज क्यों नहीं करते? फिर असमत चुगताई ने कहा कि आपको खांसी है नहीं कि उस वक्त तो जो है तो मिंटू ने खांसा होगा और खांसने के बाद में <clears throat> असमत चुगताई ने कहा कि ये आपको खांसी है, आप इसका इलाज क्यों नहीं करते? इलाज? तो मिंटू तो मिंटू ने कहा इलाज, यानी कि एक सवालिया अंदाज में उसने कहा कि इलाज? तीन साल हुए डॉक्टरों ने कहा था साल भर में मर जाओगे। यानी कि तीन साल पहले डॉक्टरों ने कहा था, इलाज कराए थे कि डॉक्टर ने कहा था मिंटू को कि मिंटू तुम साल भर में मर जाओगे, ख़त्म हो जाओगे, अल्लाह को प्यारे हो जाओगे, तुम्हें टीबी है। टीबी यानी कि टी से मुराद ट्यूबर और बी से मुराद ट्यूबरकुलोसिस, यानी कि तिपेदक, जिसको उर्दू में तिपेदक की बीमारी कहा जाता है, ट्यूबरक्लोसिस। टीबी का लॉन्ग फॉर्म होता है ट्यूबरक्लोसिस और जिसको हम उर्दू में तिपेदक का तिपेदक कहते हैं। तो तिपेदक यानी कि टीबी, टीबी की बीमारी है। साफ जाहिर है कि मैंने ना मरकर उनकी पेशन गोई को सच्चा साबित होने नहीं दिया। यानी कि मिंटू कह रहे हैं कि मैंने उन्होंने जो पेशन गोई की थी, यानी कि जो आगे की पेशन गोई करना कहते हैं आगे की बात बताने को, जो उन्होंने आगे की बात बताई थी कि आप साल भर में मर जाओगे, एक साल से ज़्यादा आप ज़िंदा नहीं रह सकते, तो मैं ने मिंटू कह रहे हैं मैंने उनकी पेशन गोई को झूठा साबित करके दिखा दिया। उनसे तो मिसमर मिसमरेज़म यानी कि मिसमरेज़म कहते हैं, मिसमरेज़म और जादू करने वाले ज़्यादा अक्लमंद होते हैं, यानी कि इनसे ज़्यादा तो मिसमरेज़म और जादू करने वाले ज़्यादा अक्लमंद। यहाँ पर एक लफ्ज़ आया है मिसमरेज़म, एक इल्म जिसके ज़रिए दूसरों के ख़यालात पर काबू पाया जा सकता है। मिसमरिज़म कहते हैं कि एक इल्म जिस पर दूसरों के ख़यालात पर काबू पाया जा सकता है। और जादूगर यानी कि जो जादू टोना करते हैं, करनी करते हैं, इलाज पानी कराने वाले होते हैं, तो उनसे ज़्यादा अक्लमंद होते हैं, डॉक्टरों से ज़्यादा अक्लमंद, इलाज करने वालों से ज़्यादा अक्लमंद तो जो है तो मिसमरेज़म और जादू करने वाले होते हैं। तो यही आपसे पहले एक बुज़ुर्ग फरमाया करते थे। तो फिर असमत चुगताई ने कहा कौन बुज़ुर्ग? मेरे भाई अजीम बेग, यानी कि असमत चुगताई कह रही है मेरे भाई मेरे भाई अजीम बेग नौ मन मिट्टी के नीचे आराम फरमा रहे हैं, यानी कि उनको कब्रों में दफना दिया गया है और उनका इंतकाल हो चुका है।
तो थोड़ी देर हम अजीम बेग के फ़न पर बहस करते रहे। आए थे सिर्फ मुलाकात करने, लेकिन बातों बातों में रात के ग्यारह बज चुके। आए थे सिर्फ मुलाकात करने के लिए, और मुलाकात करने के लिए इंसान जब किसी के यहाँ जाता है आता है तो दस मिनट पंद्रह मिनट या आधा घंटा, लेकिन जो है तो बातें करते करते जो है तो बहस हुई, मुबाहिसा हुआ, आपस में नोक झोंक हुई और बातों बातों में जो है तो रात के ग्यारह बज चुके हैं। शाहिद जो हमारी झड़पें अलग थलग बैठे देख रहे थे, यानी कि अस्मत चुगताई के शोहर शाहिद एक तरफ बैठे हुए थे और दोनों की झड़पें, दोनों की बातें, गुफ्तगू और उनमें आपस में लड़ना, एक दूसरे को बुरा भला कहना, तो दूर से बैठकर देख रहा था। भूख से तंग आ चुके थे, शाहिद को हद से ज़्यादा भूख लग चुकी थी। मिलॉर्ड, उन्होंने अपने बीवी के लिए कहा कि मिलॉर्ड पहुँचते पहुँचते एक बज जाएगा, यानी कि हमको हमारे घर यहाँ से निकलेंगे, हमारे घर पहुँचते पहुँचते एक बज जाएगा, लिहाजा खाना खा ही लिया जाए। क्या ऐसा बेहतर यही होगा कि अगर हम खाना यहीं खाएंगे तो हमारे लिए बेहतर हो जाएगा, नहीं तो खाने के लिए हमको ज़्यादा टाइम हो जाएगा। मिंटू ने मुझसे अलमारी से प्लेटें और चमचे निकालने को कहा और ख़ुद होटल से रोटी लेने चला गया। मिंटू ने अस्मत चुगताई को कहा कि अलमारी से प्लेटें और चमचे निकालिए, मैं जब तक होटल से रोटी लेकर आता हूँ। फिर उसने कहा कि ज़रा इस बरनी से अचार निकाल लीजिए। एक बरनी में अचार रखा हुआ था, बरनी में उसने अचार निकालिए। मिंटू ने तेज़ी से मेज़ पर खाना लगाया और कुर्सी पर उकड़ू बैठ गया, क्योंकि मिंटू की आदत कैसी बताया मुसन्निफ़ ने, उकड़ू बैठने की, दोनों पाँव ऊपर करके बैठ गया। वही मेज़ जो दम भर पहले अदबी कारगुजारियों का मैदान बनी हुई थी, यानी कि एक दूसरे अदब वालों पर जो है तो कारगुजारी एक दूसरे की हम सुना रहे थे कि ये अदीब ऐसा है, ये शायर ऐसा है, तो एकदम खाने की मेज़ की खिदमत अंजाम देने लगी। यानी कि वही जो मेज़ थी जहां हम गुफ्तगू कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे, बहस मुबाहिसा कर रहे थे, वो फिर एकदम वो मेज़ खाने के शक्ल में बदल गई। और बग़ैर किसी से पहले आप कहे हम लोगों ने खाना शुरू कर दिया। यानी कि जब हम मेहमान किसी के यहाँ जाते हैं तो एक तकल्लुफ़ होता है, दावत में जाते हैं तो कि थोड़ा सा उतारिए, पहले आप शुरू कीजिए, है ना, इस तरह से तकल्लुफ़ की बातें हुआ करती थी। तो पहले आप कहे बगैर सब ने अपने अपने सामने जो है तो खाना शुरू कर दिया, क्योंकि रात के ग्यारह बज चुके थे और भूख सभी को लगी हुई थी। जैसे बरसों से इसी तरह खाने के आदी है, जैसा कि हम घर में एक, एक घर में कई फ़र्द रहते हैं और हमेशा खाते हैं, तो एक दूसरे को ये नहीं कहते कि खाना शुरू कर दिया जाए, बल्कि जिसके सामने खाना आ गया वो खाना शुरू कर देता है। तो मुसन्निफ़ा ने कहा, अस्मत चुगताई ने कहा कि ऐसा लग रहा था जैसे हम बरसों से इसी तरह से आपस में मिलकर खाना खा रहे हैं, जबकि ये उनका पहला खाना था, पहली मुलाकात का। मिंटू फिल्मिस्तान में करीब करीब मुस्तकिल था, यानी कि हमेशा से जो है तो फिल्मिस्तान के लिए वो ड्रामे वगैरह लिखा करते थे। वो बड़ा खुश नज़र आता था, अपनी ज़िंदगी में वो बहुत खुश था।
मदा सुराई यानी कि तारीफ़ करना, खुशी की बातें करना, जो उसकी ज़िंदगी का सहारा थी। यानी कि लोगों को, लोगों की खुशी करना, मदा सराई यानी कि खुशी में शरीक होना और खुशियों की बातें करना, ये उसकी ज़िंदगी का सहारा, ये उसकी ज़िंदगी का सहारा था, सहारा थी। उसे मिलनी थी कि उसकी फ़िल्म आठ दिन कामयाब ना हो सकी। यानी जो मिलनी थी तो उसकी फ़िल्म जो है तो सिर्फ आठ दिन तक के फिल्म, फिल्म जो है तो टॉकीज़ में चलती थी, उससे ज़्यादा नहीं चलती थी। ना जाने वो, ना जाने क्यों वो फिल्मिस्तान छोड़कर अशोक कुमार के साथ मुंबई टॉकीज़ चला गया। यानी कि फिल्मिस्तान को छोड़कर जो है तो अशोक कुमार के साथ में जो हीरो था उसके साथ में जो है तो मुंबई चला, मुंबई के टॉकीज़ में चला गया। उसे अशोक कुमार बहुत पसंद था, उसको अशोक कुमार बहुत पसंद था। मुखर्जी ने ना जाने उसे क्या कह दिया था कि वो एकदम उनके खिलाफ हो गया। हो सकता है मुखर्जी जो है तो मुखर्जी ने फिल्में बनाने वाले जो थे तो उन्होंने मिंटू को क्या कह दिया था, बुरा भला ऐसा कौन सा जुमला कह दिया था कि जो मिंटू जो है तो मुखर्जी के ख़िलाफ़ हो गया था। बकवास है मुखर्जी, फ्रॉड है, पक्का पक्का फ्रॉड है, धोखेबाज है, यानी कि वो बकवास बातें करता है, ये मिंटू ने कहा। मिंटू ने कहा कि वो बकवास बातें करता है, फ्रॉड है, धोखेबाज है, धोखा देता है, वो तलकी से कहता है, यानी कि कड़वाहट के साथ कहता, सख्ती के साथ कहता। तो मुंबई टाकीज़ में जाकर उसने मुझे भी कंपनी में एक साल के लिए सीनियर you department में काम दिलवा दिया, यानी कि अस्मत चुगताई को भी उसने काम दिलवा दिया और बहुत ही खुश हुआ कि अस्मत चुगताई को जो है तो मेरे ज़रिए से नौकरी मिल गई। अब हम दोनों मिलकर कहानी लिखेंगे, दोनों मिलकर जो है तो साथ में कहानी लिखेंगे, तहलका मच जाएगा, यानी कि दो दिमाग होंगे और कहानी हम एक लिखेंगे। मेरी और आपकी कहानी अशोक कुमार हीरो, बस फिर देखिएगा। और कहने लगा कि अशोक कुमार हीरो होगा और हम दोनों जो है तो हमारी कहानी होंगी और फिर फिल्म बनकर तैयार होंगी और फिर जो है तो फिर मज़ा देखो। मगर मिंटू की कहानी रह गई। मिंटू दिन भर अपने कमरे में बैठा अपनी कहानियों की उधेड़बुन किया करता था। उधेड़बुन कहते हैं सिलाई निकालने को और फिर सीने को। तो जिससे एक मिसाल दी गई है कि सिलाई को उधेड़ना और फिर उसे दोबारा सीना, ये मिसाल दी गई। यानी कि वो अपने जुमलों को कुछ जुमले लिखता, फिर उसको काट देता, फिर उसकी जगह दूसरे जुमले लिखता, तो कहानियों में फेरबदल करते रहता था। तो कभी अंजाम को आगाज़ बनाकर, कभी आखिरी जो लाइनें हैं, आखिरी जो हिस्सा है कहानी का, तो उसको पहले लेके आ जाता, तो कभी आगाज़ को अंजाम बना देता, और कभी जो इब्तिदा का जो पैराग्राफ है, कहानी का जो पहला पैराग्राफ है, पहला सीन है, तो उसको आखिर में लेके चले जाता वो। और तो फिर क्या करता, कभी वस्त से शुरू करके, यानी कभी दरमियान से शुरू करता और आगाज़ पर लग जाकर, स्टार्ट में जाकर, शुरुआत में जाकर उसको ख़त्म कर देता और वस्त को अंजाम बना देता, और दरमियानी जो हिस्सा रहता, दरमियानी कहानी का दरमियानी हिस्सा उठाता और आखिर में लेके चल जाता। तो इस तरह उसकी जो है तो कहानियों में फेरबदल को करते रहता।
बावजूद हज़ारों ऑपरेशनों के कहानी की कोई कुल अशोक कुमार को पसंद ना आई। यानी कि इतनी सारी मेहनत करने के बाद कहानी का ये सिरा इधर लिख जाना, पहला हिस्सा बीच में लाना, बीच का आखिर में लिख जाना, या आखिर का फिर बीच में लाना, फिर बीच का जो है तो स्टार्ट में लिख जाना, तो इसी तरह से और कहानी का ऑपरेशन चलते रहता है। और इतनी सारी मेहनत करने के बाद भी जो है तो ये कहानी अशोक कुमार को पसंद ना आई। मगर मिंटू यही कहता, आप गंगोली को नहीं समझती, मैं समझता हूँ कि वो मेरी कहानी में ज़रूर काम करेगा। यानी कि मैं जो कहानी लिख रहा हूँ तो वो कहानी में ज़रूर काम करेगा। कि कहानी में उसका रोल रोमांटिक नहीं, यानी कि उसको कहानी गंगोली को कहानियाँ ऐसे होना कि जिसमें रोमांटिक की बातें हो, रोमांटिक की अदाकारी हो, लेकिन आपके कहानी में रोमांटिक नहीं है, बाप का है, वो कभी नहीं करेगा। और मिंटू से फिर लड़ाई होने लगी और फिर मिंटू से दोबारा लड़ाई होने लगती है, मगर अदबी ज़ुबान से, यानी कि अदब के साथ। आपस में एक दूसरे को बुरा भला कह रहे हैं, लेकिन हमारे जैसा नहीं, जैसे हम बोलचाल की ज़ुबान में गुस्से में एक दूसरे को बुरा भला देते हैं, गालियाँ देते हैं, तो ऐसा नहीं, बल्कि अदब के अदबी अल्फाजों में। यहाँ अपनी फ़िक्र पड़ी थी और वही हुआ कि ज़िद्दी और महल बन गई। और फिर जो है तो वो एक ज़िद्दी इंसान जो है तो फिर वो एक महल की नुमा में बन गए, उसकी ज़िद ज़्यादा बढ़ने लगी, यानी कि एक महल की शक्ल में बढ़ने लगी। मिंटू की कहानी रह गई। मिंटू को उसकी उम्मीद ना थी और उसे बड़ी ज़िल्लत महसूस हुई। वो सब कुछ झेल सकता था, मिंटू सब कुछ झेल सकता था, सब बातें सहन कर सकता था, लेकिन बेकदरी नहीं झेल सकता था कि उसकी बेइज्जती हो, उसकी कोई कदर ना कर रहा हो, इस पर वो ये बातें जो है तो बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उधर मुल्क के हालात बिल्कुल ही अबतर हो गए थे, यानी कि बिल्कुल बदल गए थे। उसके बीवी बच्चे उसे पाकिस्तान बुलाने लगे कि मिंटू को अब पाकिस्तान चले आ जाओ, मुल्क के हालात ख़राब हो चुके हैं। तो <clears throat> Mintu ने हमसे भी चलने को कहा, अस्मत चुग़ताई को भी वहाँ चलने के लिए कहा। पाकिस्तान में हसीन मुस्तकबिल है, यानी कि हमेशा हमेशा खूबसूरत मुस्तकबिल है। तो पाकिस्तान ले जाने को, अस्मत चुग़ताई को पाकिस्तान ले जाने के लिए तैयार हुआ। लेकिन वहाँ हम ही हम होंगे, यानी कि हमारे सिवा कोई नहीं होगा, हम बहुत जल्द तरक्की कर जाएंगे और वहाँ पर जाकर हमारी तरक्की हो जाएंगी। तो मेरे जवाब पर मिंटू मुझसे वाकई बददिल हो गया, यानी कि नाखुश नाराज़ हो गया। इतनी लड़ाइयाँ और झगड़े मेरे उससे हुए, मगर यूँ किसी संजीदा उसूल पर बहस नहीं हुई, कि किसी अच्छे टॉपिक पर, किसी साइलेंट टॉपिक पर कोई बहस नहीं हुई।
और उस वक्त मुझे मालूम हुआ कि मिंटू कितना बुज़दिल है, डरा हुआ इंसान है कि किसी भी कीमत पर वो अपनी जान बचाने को तैयार है। अपना मुस्तकबिल बनाने के लिए वो भागे हुए लोगों की ज़िंदगी की कमाई पर दांत लगाए बैठा है और मुझे उससे नफ़रत हो गई। यानी कि वो यहाँ से जो लोग भागे हुए थे, पाकिस्तान अलग बनाए थे उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले, आज़ादी के पहले, आज़ादी के बाद में हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा हो गया था। तो अस्मत चुग़ताई कह रहे कि वो कितना बुज़दिल इंसान है, डरपोक इंसान है कि किसी भी कीमत पर वो अपनी जान बचाने को तैयार है, यानी कि अपनी जान बचाना चाहता है और अपने मुस्तकबिल को बनाने के लिए वो भागे हुए लोगों के साथ में जो है तो ज़िंदगी की कमाई पर और दांत लगाए बैठा है, यानी कि उसको कब्ज़ा जमाने पर जो है तो बैठा हुआ है। और मुझे उससे नफ़रत हो गई फिर इस, इस बात पर कि वो पाकिस्तान जाना चाहता है। एक दिन वो बग़ैर इत्तला किए और मिले पाकिस्तान चला गया। फिर वो उस दिन जो है तो मुलाकात उनकी ख़त्म हो गई। और फिर अस्मत चुग़ताई मुसन्निफ़ा कह रही है कि वो मुझे बग़ैर इत्तला किए हुए, बग़ैर बताए हुए यहाँ से हिंदुस्तान से फिर वो पाकिस्तान चला गया। मुझे बड़ी हितक महसूस हुई, यानी कि मुझे बहुत बेइज्जती महसूस हुई। फिर जब उसका ख़त आया कि वो बहुत खुश है, फिर उसका पहला ख़त आया कि उसने ख़त में लिखा था कि मैं पाकिस्तान में अपनी ज़िंदगी बहुत खुशी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। और आगे उसने ये भी लिखा कि बहुत उम्दा मकान मिला है, बहुत अच्छा मकान मिला है, कुशादा है यानी कि बहुत बड़ा मकान है और ख़ूबसूरत बना हुआ है, कीमती साज़ो सामान से आराइस्ता है, यानी कि वो घर में बहुत कीमती सामान से वो घर सजाया हुआ है। हमें उसने फिर बुलाया था कि आप पाकिस्तान आ जाओ। ज़िद्दी ख़त्म हो गई थी, यानी कि उसकी ज़िद ख़त्म हो गई थी और हमने आरज़ू शुरू कर दी थी, आरज़ू शुरू कर दी थी। तो बुरे वक्त आए थे और चले गए, यानी कि हम पर जो बुरे बुरे वक्त आए थे, बुरा दौर आया था, वो आया था और चला गया। उसके फिर दो ख़त आए, पहला ख़त आया फिर और दो ख़त आए, यानी कि तीन ख़त हो गए। उसने फिर बुलाया था एक सिनेमा अलाउट कराने, यानी कि ख़त्म अलाउट कराने यानी कि ख़त्म करने के एक से एक फ़िल्म बनाना है, एक कहानी लिखना है कि उम्मीद दिलाई थी कि सिनेमा आउट की एक उम्मीद दिलाई थी। मुझे बड़ा दुख हुआ, पहले भी यकीन था मगर अब तो और भी मान जाना पड़ा, यानी कि कहानियों लिखने के, फिल्म बनाने की मेहनत पर मुझे बहुत यकीन था, भरोसा था, लेकिन अब तो मानना ही पड़ा, अब तो बिल्कुल मान जाना पड़ा। मैंने उसके ख़त फाड़ दिए, मैंने उसके ख़त फाड़ दिए उस बात इस बात से इस बात से चिढ़ कर के वो मेरे उसूलों की कदर क्यों नहीं करता कि मैं पाकिस्तान जाना नहीं चाहती और वो मुझे पाकिस्तान बुला रहा है। मैंने उसे जाने से नहीं रोका कि मैं उसके बीच में पाकिस्तान जब मिंटू जाने के लिए ज़िद कर रहा था कि मैं पाकिस्तान जाता हूँ तो मैंने उसको नहीं रोका।
लेकिन फिर भी फिर वो मुझे अपने रास्ते पर क्यों घसीट रहा है कि फिर मुझे जो है तो हिंदुस्तान से वो पाकिस्तान क्यों बुला रहा है, मेरे उसूलों को क्यों तोड़ रहा है। तो इस पर जो है तो मुसन्निफ़ा अस्मत चुग़ताई जो है तो चिढ़ गई, उसको गुस्सा आ गया। फिर सुना, फिर खबर आई चौथे से कि मिंटू बहुत खुश है, मकान छिन गया, मकान भी लो, लोगों ने छीन लिया, मगर दूसरे मकान भी खासा अच्छा मिला है और दूसरे मकान में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है, लेकिन वो मकान बहुत अच्छा है। एक लड़की और पैदा हुई, एक लड़की और पैदा हुई और साल गुज़रते गए और धीरे धीरे साल गुज़रते रहे। फिर एक लड़की और पैदा हुई, मिंटू का एक ख़त आया। फिर चौथे पाँचवें से खबर आई कि कोशिश करके मुझे हिंदुस्तान बुलवा लो। अब जो है तो यहाँ पर किस्सा उल्टा है। चौथे ख़त में ये बात बताई जा रही है कि मिंटू ने लिखा अस्मत चुग़ताई को कि अब मुझे कोशिश करके जो है तो पाकिस्तान से हिंदुस्तान में वापस बुला लो। फिर मालूम हुआ मिंटू पर मुकदमा चला, यानी कि केस जारी हो गया और जेल हो गई और बाद में जेल हो गई। हाथ पर हाथ रखे बैठे रहे कि हम हिंदुस्तान में हाथ पर हाथ रखे बैठे रहे, किसी ने एहतजाज भी ना किया, किसी ने मिंटू के गवर्नमेंट के ख़िलाफ़, उनके दुश्मनों के ख़िलाफ़ कोई आवाज़ नहीं उठाई। एहतजाज करना यानी कि एतराज़ करने को कहते हैं, मुखालिफाना आवाज़ उठाने को कहते हैं। बल्कि कुछ ऐसा लोगों का रवैया था कि लोगों ने कुछ ऐसा रवैया इख्तियार कर लिया था, चाल चलन बर्ताव को अपने मामूल बना लिया था कि अच्छा हुआ जेल हो गई। कुछ लोगों ने सोचा कि मिंटू को अच्छा हुआ जेल हो गई, अब दिमाग दुरुस्त हो जाएगा, कि अब उसका दिमाग ठिकाने आ जाएगा। ना कहीं जलसे हुए, ना मीटिंगें हुई, ना रेजोल्यूशन पास हुई, यानी कि कोई करारदाद पास हुई है, कोई नया सर्कुलर निकला, ना कोई एहतजाज हुआ, ना कहीं मीटिंग हुई, ना कहीं जलसे हुई। मिंटू के खिला मिंटू के लिए किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। फिर मालूम हुआ कि दिमाग चल निकला, यानी कि पागल हो गया और पागल खाने में यार दोस्त पहुंचा है, यानी कि उसके दोस्त अहबाब जो है तो उसको पागल खाने में पहुंचा कर आ गए, उसका दिमाग जो है तो पागल हो गया। मगर एक दिन मिंटू का ख़त आया, बिल्कुल होशो हवास में लिखा था कि अब बिल्कुल ठीक हूँ। ये पागल का जो दौरा आया था तो वो बिल्कुल ठीक हो गया और होशो हवास में ख़त लिखा था कि अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। छठी मरतबा ख़त आया, अगर मुखर्जी से कहकर मुंबई बुलवा लो तो बहुत अच्छा हो, कि आप मुखर्जी से बात करो और मुखर्जी को कहो कि मुझसे कुछ को जो है तो बम्बई बुलवा लो। उसके बाद अरसे तक कोई खबर खैर खबर नहीं आई, यानी कि अच्छी खबर नहीं आई। बहुत बरस गुजर गए, कई साल गुजर गए, कोई अच्छी खबर नहीं आई। ना ही मेरे ख़त का जवाब आया और ना ही जो यानी अस्मत चुग़ताई ने जो ये ख़त के जवाब में ख़त लिखा था, ख़त का जवाब लिखा था, तो ना ही उसके ख़त का वापस जवाब आया। फिर सुना के दोबारा पागल खाने चले गए, फिर और ख़बर मिली कि दोबारा जो तो पागल खाने चले गए। अब मिंटू की खबरों से डर लगता था। अस्मत चुग़ताई करे कि मिंटू की जो भी खबरें आती थी ख़त के ज़रिए मालूम होता था, या कोई साल दो साल के बाद कोई रिलेटिव अगर यहाँ आता था, मालूम उसकी खबर देता था तो मुझे डर लगता था, पूछने की हिम्मत ना पड़ती थी, यानी कि कोई आता था तो उससे पूछने की भी हिम्मत नहीं होती थी। खुदा जाने उसका अगला कदम कहाँ पड़ा हो, मगर पा, पागल खाने से आगे जो कदम पड़ता है वो लौट कर नहीं आता। यानी कि पागल इंसान जब हो जाता है तो उसके बाद उसको सिर्फ मौत ही आती है। पाकिस्तान से आने आने वाले लोगों से भी, पाकिस्तान से जो हिंदुस्तान लोग आते थे, आज भी आते हैं, तो जो आने वाले लोग थे तो उनसे भी इतनी ही कड़वी खबरें सुनी, यानी कि इतनी ही ख़राब खबरें सुनी कि जी ऊब गया, यानी कि जी बेज़ार हो गया। जी ऊब जाना यानी कि बेज़ार हो जाना। बेतरह पीने लगे हैं। लोगों ने खबर सुनाई, पाकिस्तान से जो लोग आ रहे थे हिंदुस्तान में, उन्होंने खबर सुनाई कि शराब पीने लगे हैं, शराब के आदी हो गए हैं, शराब की लत लग गई है। अपने पराए हर एक से पैसा मांग बैठते हैं, अपने हो या पराए हो, शराब पीने के लिए जो है तो अपना हाथ फैलाए हुए हैं कि शराब पीने के लिए, कि दो रुपए खाने के लिए, पीने के लिए सबसे पैसे मांग रहे हैं और उससे दारू पी रहे हैं। अखबार वाले बिठाकर सामने मजमून लिखवाते हैं, यानी कि मिंटू को अल्लाह ताला ने इतना ज़हीन दिया था और इतना अक्ल दी थी कि अख़बार वाले भी उनको पकड़ कर लाते, अपने ऑफिस में बिठाते और किसी एक टॉपिक पर जो है तो मजमून उनसे लिखवाते। पेशगी पैसा दो, यानी कि वो पहले मजदूरी से पहले पैसा दो, सब खा जाते, यानी कि पहले ही पैसा ले लेते। पेशगी पैसा कहते हैं कि मजदूरी से पहले का पैसा। मिंटू का आखिरी ख़त आया जिसमें एक मजमून अपने ऊपर लिखते लिखने को कहा था। मिंटू का एक और आखिरी ख़त आया, मुसन्निफ़ा कह रही है, अस्मत चुग़ताई कह रही है, तो उसमें उसने ये लिखा था कि एक मज़मून अपने ऊपर लिखने को कहा था, यानी कि एक मज़मून मेरे ऊपर लिखो, और बेसाख्ता मेरी मनहूस ज़ुबान से निकल गया कि अब तो मरने के बाद ही मज़मून लिखूंगी, यानी कि मैं अब कोई मज़मून लिखने वाली नहीं हूँ, मरने के बाद ही मैं मज़मून लिखूंगी। और आखिरी पैराग्राफ देखिए, और आज मिंटू के मरने के बाद मैं लिख रही हूँ। मिंटू नहीं, मिंटू ही नहीं, अरसा हुआ मेरे और मिंटू के दरमियान बहुत कुछ मर चुका था, यानी कि ख़त्म हो चुका था, ताल्लुकात ख़त्म हो चुके थे। आज सिर्फ एक कसक ज़िंदा है, एक हल्का सा दर्द ज़िंदा है। ये पता नहीं, ये पता नहीं चलता कि किस बात की कसक है, किस बात का हल्का सा दर्द हो रहा है। क्या इस बात की नदामत है कि अफसोस है, नदामत यानी कि अफसोस है कि वो मर चुका है और मैं ज़िंदा हूँ। ये मेरे सीने पर फिर कर्ज़ जैसा बोझ क्यों है? मुझे तो मिंटू का कोई कर्ज़ा याद नहीं, यानी कि मैंने उससे कोई कर्ज़ा लिया हो या कोई अदबी कर्ज़ा बाकी रहा हो तो ये कर्ज़ा याद नहीं है। और उसका कर्ज़ा भी क्या था कि यही ना कि उसने मुझे बहन कहा था। तो ये अस्मत चुग़ताई पर सबसे बड़ा कर्ज़ा था कि मिंटू ने अस्मत चुग़ताई को बहन कहा था। तो मुसन्निफ़ कह रही कि उसने मुझे बहन कहा था, मेरे लिए सबसे बड़ा कर्ज़ा यही है। मगर बहनें तो घड़ी मगर बहनें तो खड़ी भाइयों को दम तोड़ता देखती है कि उसका दम टूट रहा है और वो देखती जाती है और कुछ नहीं कर पाती, लेकिन कुछ कर नहीं पाती। मरने वाले ज़ख्म लगा जाते हैं और जो अच्छे इंसान होते हैं अपनी यादों को नकूश छोड़कर चले जाते हैं और वो दिल पर हमारे ज़ख्म लग जाते हैं। जो ना दिखता है ना रस्ता है, यानी कि जो ज़ख्म लगता है वो दिखता है और ना जिस्म में जो है तो रस्ता हुआ यानी कि बढ़ता है। खामोश सुलगता रहता है और अंदर जो ज़ख्म लगता है दिल के अंदर तो खामोश जो है तो उसमें दर्द जो है तो होना शुरू होता है। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये आज का जो हमने खाका देखा है मिंटू के चाल चलन और उनके अदबी ज़िंदगी, उनके अदबी ज़िंदगी में अदबी गुफ्तगू, उनका मिज़ाज, उनकी बुज़दिली जो है तो मुसन्निफ़ा ने ये तमाम चीज़ें जो है तो उनकी बताई हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये सबक बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा।